Hello everyone, welcome to ARYAN CLASSES. दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक भारत की जनगणना 2011 लेकर के आया हूं, जिसमें कि कुल 45 से 47 प्रश्न हैं। वो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और किसी न किसी परीक्षा में ये प्रश्न आए हुए हैं। ठीक है, इन सभी का कलेक्शन मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ, क्योंकि अभी रिसेंट में JPSC, BPSC और SSC GD के एग्ज़ाम होने वाले हैं, उन सभी के लिए तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि जिन दोस्तों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर से ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकन भी ऑन करें, जिससे कि हमारे जितने भी अपकमिंग वीडियोज होंगे वो आपको हमेशा मिलते रहेंगे। और लाइक कमेंट शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। भारत में पहली बार विधिवत जनगणना कब प्रारंभ हुई? जी हाँ, भारत में पहली बार विधिवत जनगणना कब प्रारंभ हुई? आंसर होगा 1872 में, और ये समय भारत में लॉर्ड मेयो का शासनकाल था। सेकंड क्वेश्चन है, भारत की नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई? तो भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में हुई और ये समय लॉर्ड रिपन का शासन हुआ करता था। तीसरा क्वेश्चन है, आज़ाद भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? जी हाँ, आज़ाद भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? तो 1951 में हुई थी और वो समय हमारा देश आज़ाद हो चुका था और पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे पहले प्रधानमंत्री थे। इनके समय में ये जनगणना हुई थी और इसमें कुल 14 सवाल पूछे गए थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का महान विभाजक कौन सा वर्ष कहलाता है? जी हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है ये, जनसंख्या का महान विभाजक कौन सा वर्ष कहलाता है? तो आंसर होगा 1921। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का लघु विभाजक कौन सा वर्ष कहलाता है? जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट में है कि जनसंख्या का लघु विभाजन कौन सा वर्ष कहलाता है, तो आपका आंसर होगा 1951 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? जी हाँ, ये क्वेश्चन तो अक्सर आता है एग्जाम पे। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो हम लोग विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 देश की कितनवीं जनगणना है? जी हाँ, जब 2011 में जनगणना हुई थी तो ये हमारे देश का कितना जनगणना में गिनती में था? तो इसका आंसर होगा ये 15वीं जनगणना थी। आ, स्वतंत्र भारत के समय से ये 7वीं जनगणना हुई।
अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 जनगणना आयुक्त वो उसमें सी चंद्रमौली थे, इनसे कुल कितने प्रश्न पूछे गए थे? डैट मीन्स इनमें कुल कितने प्रश्न शामिल थे? तो हमारा आंसर होगा 29 और इस पे कुल खर्च हुआ था 2200 करोड़। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल जनसंख्या कितनी थी? जी हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल जनसंख्या कितनी थी? तो हमारा आंसर होगा 121.08 करोड़। ये हमारे देश की जनगणना थी। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार विश्व की कितनी जनसंख्या का भारत में निवास करती है? जनगणना 2011 के अनुसार विश्व की कितनी जनसंख्या का भारत में निवास करती है? तो इसका आंसर बनेगा 17.5%। जी हाँ, लगभग 17.5% पूरे वर्ल्ड के पॉपुलेशन का हम लोग भारत में निवास करते हैं। आगे क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है ये। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? तो आंसर होगा बासठ दशमलव तीन दो करोड़, दैट मीन्स 51.47% टोटल का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार महिलाओं की जनसंख्या कितनी है? जी हाँ, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में महिलाओं की जनसंख्या कितनी है? तो इसका आंसर होगा 58.75 करोड़। ठीक है, और लगभग 41, 48.53% टोटल जनसंख्या का महिला लोग थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में शिशु जो कि 0 से 6 वर्ष का लिया गया था, इनकी जनसंख्या कितनी है? ठीक है, तो हम लोग का आंसर होगा 15.87 करोड़, जो कि हमारे पूरे देश का प्रतिशत अगर लेते हैं तो 13.52% होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की दशकीय जनसंख्या वृद्धि, दशकीय जनसंख्या दैट मीन 10 साल का, ठीक है, तो 2001 से 2011 के बीच कितनी थी? तो भारत की दशकीय जनसंख्या वृद्धि 2001 से 2011 के बीच 17.7% थी। अगला क्वेश्चन है, भारत की वार्षिकी जनसंख्या वृद्धि दैट मीन्स एक साल का, तो 2010 से 2011 के बीच कितनी थी? तो 2010 से 2011 के बीच 1.64% थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? जी हाँ, जनसंख्या घनत्व हम लोग देखते हैं तो जनसंख्या घनत्व तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में है। एक किलोमीटर के दायरे में तीन सौ बिरासी व्यक्ति 2011 के समय में रहते थे भारत में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार लिंगानुपात कितना था? जी हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, लिंगानुपात से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो लिंगानुपात कितना था भाई? तो 943 महिलाओं में 1000 पुरुष थे। जी हाँ, 943 महिलाएं में 1000 पुरुष हुआ करते थे 2011 में। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार कुल साक्षरता दर कितना था? लिटरेसी रेट का अगर हम लोग बात करते हैं तो ये 73% था, 73% लोग शिक्षा को पा चुके थे, दैट मीन्स साक्षरता दर था ये। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार पुरुष साक्षरता दर कितना है? जी हाँ, आप कितने व्यक्ति पुरुष जो है वो पढ़े लिखे थे 2011 के जनगणना के अनुसार? तो आंसर होगा 80.9% पुरुष पढ़े लिखे थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार महिला साक्षरता दर कितना था? तो कितनी महिला पढ़ी लिखी थी वो समय? तो आंसर होगा 64.6% महिला पढ़ी लिखी थी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा था? जी हाँ, सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा था? इंपॉर्टेंट में है ये, तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश में 19.98 करोड़ उसमें जनसंख्या हुआ करती थी 2011 में, दैट मीन्स लगभग 20 करोड़ की जनसंख्या थी। ठीक है, अब हम लोग आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? जी हाँ, न्यूनतम जनसंख्या जहाँ बिल्कुल ही आबादी नहीं थी ना के बराबर। ठीक है, तो ये जनसंख्या वाला राज्य है हमारा सिक्किम, जहाँ मात्र 6.10 लाख, दैट मीन छः लाख दस हजार जनसंख्या थी, न्यूनतम जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार। ठीक है, आगे क्वेश्चन करते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य कौन सा था? जी हाँ, यूनियन टेरिटरी के बात कर रहे हैं हम लोग, राज्य का हम लोग देख लिए हैं, हम लोग यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं, तो ये है नई दिल्ली। वो समय 1.67 करोड़ यहाँ की जनसंख्या हुआ करती थी 2011 के समय। नेक्स्ट है, न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य कौन सा है? न्यूनतम, दैट मीन्स कम से कम। ठीक है, तो कम से कम जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य में हम लोग आएंगे तो वो है लक्षद्वीप।
जो कि मात्र यहाँ पर चौंसठ पॉइंट चार सात हज़ार, चौंसठ हज़ार चार सौ सत्तर आदमी रहा करते थे 2011 की जनसंख्या के अनुसार। इससे पहले आपने देखा न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली हो गया मैक्सिमम का और ये हो गया मिनिमम का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से चार सबसे बड़े राज्य कौन से हैं? जी हाँ, जनसंख्या की दृष्टि से अभी हम लोग वन टू थ्री फोर करके जाएंगे, सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, उसके बाद है महाराष्ट्र, उसके बाद है बिहार और तब जा कर के है अपना पश्चिम बंगाल। ठीक है, ये चारों के चारों जनसंख्या की दृष्टि से लाइन बाय लाइन है। अगला क्वेश्चन हम लोग आते हैं, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? जी हाँ, सबसे बड़ा जिला, भारत में सबसे बड़ा जिला, वो भी जनसंख्या की दृष्टि से, तो वो है ठाणे जिला। ठाणे कहाँ का है? तो ये महाराष्ट्र का है और उसकी जनसंख्या वर्ष 2011 में 1.10 करोड़ हुआ करती थी। डैट मीन्स 1 करोड़ 10 लाख हुआ करती थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? जी हाँ, सबसे छोटा जिला, सबसे छोटा जिला अगर बात करते हैं तो हमारा फिर से वही आ जाएगा दिबांग घाटी, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है और यहाँ जनसंख्या मात्र 7,948 व्यक्ति रहा करते थे। आपको हमने क्षेत्रफल की दृष्टि से भी बताया था कि यह सबसे छोटा जिला है और ये जनसंख्या की दृष्टि से भी सबसे छोटा जिला कहलाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? जी हाँ, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो वो है बिहार। यहाँ पर एक किलोमीटर रेडियस पे, एक किलोमीटर के दायरे पे 1106 व्यक्ति निवास करते हैं। डैट मीन्स 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर यहाँ का जनसंख्या का घनत्व है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? जी हाँ, न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य तो वो है अपना अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर एक किलोमीटर के दायरे में मात्र 17 व्यक्ति निवास करते हैं। ठीक है, तो ये 2011 का था। आगे देखते हैं हम लोग, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? जी हाँ, देखिए अब आगे हम लोग यूनियन टेरिटरी में, ठीक है, तो वो होगा नई दिल्ली और यहाँ पर एक किलोमीटर के रेडियस पे 11,320 व्यक्ति निवास करते हैं। ठीक है, सबसे ज़्यादा है ये। नेक्स्ट है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? न्यूनतम, सबसे कम। ठीक है, तो इसका आंसर होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यहाँ पर एक किलोमीटर के दायरे में मात्र छियालीस व्यक्ति निवास करते हैं। ये हो गया छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? अब हम लोग जिला की बात करते हैं तो जिला में आ जाएगा <coughs> उत्तर पूर्व दिल्ली। जी हाँ, उत्तर पूर्व दिल्ली, यहाँ पर सैंतीस हजार तीन सौ छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में दिखाई देते हैं। ध्यान रखिएगा, ये सैंतीस हजार तीन सौ छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर ध्यान में रहते हैं। ठीक है, ये है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला। अब हम लोग देखते हैं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है। अब न्यूनतम में आते हैं भाई, तो फिर से हम लोग वही आ गए कहाँ पर, तो दिबांग घाटी, अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर दिखाई देता है। जी हाँ, एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला भारत का 2011 की जनसंख्या जनगणना के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? ये भी इंपॉर्टेंट है, राज्य का बात किया जा रहा है वो भी लिंगानुपात पे, तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है हमारा केरल, जहां पर एक हजार चौरासी महिलाएं प्रति एक हजार पुरुष के साथ निवास करती हैं। जी हाँ, ये लिंगानुपात है, एक हजार चौरासी महिलाएं प्रति एक हजार पुरुष। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? अब हम लोग देखते हैं न्यूनतम, सबसे कम। ठीक है, सर्वाधिक में देख लिए केरल, न्यूनतम पे हो जाएगा क्या हम लोग का, तो हरियाणा। यहाँ पर आठ सौ उनासी महिलाएं निवास करती हैं एक हजार पुरुषों के कंपैरिजन पे। ठीक है, ये बहुत ही कम लिंगानुपात वाला राज्य है। ठीक है, हरियाणा। आगे है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? देखिए यूनियन टेरिटरी में हम लोग बात कर रहे हैं ना, तो इसका आंसर होगा, बहुत ही अच्छा जगह है ये, इसका नाम है पुडुचेरी। यहाँ पर एक हजार सैंतीस महिलाएं प्रति एक हजार पुरुष के कंपैरिजन पे निवास करती हैं। तो ये हो गए सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश। नेक्स्ट है, न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? न्यूनतम, मिनिमम। ठीक है, तो इसका आंसर होगा दमन एंड दीव। यहाँ पर 618 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष के साथ निवास करती है। ठीक है, दमन एंड दीव 618 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? जी हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है भारत का, तो इसका आंसर होगा माहे, ठीक है, माहे जो कि पुडुचेरी में है और यहाँ पर 1176 महिलाएं निवास करती हैं प्रति 1000 पुरुषों के कंपैरिजन पे, ठीक है। ये 2011 का जनगणना के आधार पे रिपोर्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, न्यूनतम लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम लिंग अनुपात देखेंगे तो फिर से हमारा हो जाएगा वही दमन एंड दीव, जहां पर 533 महिलाएं प्रति 1000 पुरुषों के कंपैरिजन पे निवास करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? जी हाँ, सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य जो कि पढ़ा लिखा में बहुत आगे है ये राज्य, ठीक है, लिटरेसी रेट यहाँ का बहुत ही हाई है, तो वो राज्य है अपना केरल, जहाँ पे 94% लिटरेसी रेट है, ठीक है। नेक्स्ट है, न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? न्यूनतम साक्षरता, यहाँ ध्यान दीजिएगा, न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य, तो अफसोस की बात है कि हम लोग को एक ही नाम याद आता है, वो है बिहार। बिहार 2011 के जनगणना के अनुसार 61.8% यहाँ पर पढ़े लिखे लोग निवास किया करते थे, ठीक है। अब हम लोग आगे आते हैं 42 में, सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? देखिए यूनियन टेरिटरी में वाले आ रहे हैं ना, अभी ज़्यादा पढ़ा लिखा में लिटरेसी रेट में, तो वो आंसर होगा जी हाँ लक्षद्वीप। यहाँ पर 91.8% व्यक्ति पढ़े लिखे हैं। जी हाँ, ध्यान दीजिएगा, 91.8% व्यक्ति पढ़े लिखे हैं। नेक्स्ट है, न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? मिनिमम साक्षरता, ठीक है, तो वो आंसर हो जाएगा हम लोगों का क्या, तो अलीराजपुर, ये मध्य प्रदेश का है और यहाँ पर 37.22% है व्यक्ति जो कि पढ़े लिखे हैं, तो ये अलीराजपुर मध्य प्रदेश का एक जिला है। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र प्रशासित प्रदेश कौन सा है? यूनियन टेरिटरी, न्यूनतम साक्षरता वाला, ठीक है, तो इस पे हम लोग का आंसर आता है दादरा एंड नगर हवेली। यहाँ पर 76.2% पढ़े हुए, सॉरी ये न्यूनतम लिखा गया, यहाँ पे मैक्सिमम होगा ना, ठीक है, यहाँ पे माफ़ी चाहेंगे, ये न्यूनतम लिखा हुआ है, यहाँ पे मैक्सिमम होना चाहिए, अधिकतम, ठीक है। न्यून सॉरी ये वो न्यूनतम सही था, ये सही मैक्सिमम यहाँ पे। तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है सरचिप, और सरचिप मिजोरम में है जो कि 98.76% है, ठीक है। इससे पहले वाले जो हमने देखे कौन सा, ये दादरा नगर हवेली, ये न्यूनतम वाला सही था, ये न्यूनतम वाला सही था, और सर्वाधिक वाले में ये सरचिप जो कि मिजोरम 98.76% पे है, ये सही है, ठीक है। तो यहीं पे हमारा ये वीडियो ख़त्म होता है। अच्छे लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर तो भरपूर कीजिए और अपने फ्रेंड को भी बताइए। ठीक है, ओके, थैंक यू।